Hello students, welcome to my channel Mini School. Today I will teach you class 3rd English Unit 7 chapter LittleTigerBigTiger. So children, आज हम पढ़ेंगे chapter LittleTigerBigTiger, छोटा टाइगर बड़ा टाइगर। आप पिक्चर में देख सकते हैं यहाँ पर एक टाइगर बना हुआ है। तो आज के इस चैप्टर में हम इस टाइगर के बारे में पढ़ेंगे। There was a mother tiger and her small tiger cub. एक बार एक मदर टाइगर थी और उसका स्मॉल टाइगर कब था। कब होता है टाइगर के बेबी को कब कहा जाता है। तो एक बार एक मदर टाइगर और उसका बेबी टाइगर थे। They lived near a river in a shady jungle. तो वो एक नदी के पास एक शेडी जंगल में रहते थे। शेडी होता है छायादार या फिर हम घना जंगल कह सकते हैं, जहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं। तो वहाँ पर ये दोनों रहते थे। When the sky was dark the mother tiger hunted for deer and pig. जब स्काई डार्क होती थी तो तब ये मदर टाइगर थी जो वो डियर और पिग का क्या करती थी, शिकार करती थी। The, the tiger cub stayed close by his mother side. तो जो बेबी टाइगर था वो अपनी मदर के पास रहता था, क्योंकि वो छोटा था तो वो अपने मदर के पास रहता था। When the langur monkey saw her, he called a loud harsh call, Watch out, a tiger is coming. तो जब लंगूर मंकी ने उसे देखा, उस मदर टाइगर को देखा कि वो उनकी तरफ आ रही है, तो उसने क्या किया, एक harsh loud call, loud harsh call की, मतलब वो बहुत तेज़ कठोर आवाज़ में चिल्लाया। जब भी जंगल में कोई डेंजर एनिमल आता है तो जो एनिमल्स ट्रीज में रहते हैं वो सारे एनिमल्स को तेज़ तेज़ की आवाज़ करके अलर्ट कर देते हैं। तो ऐसे ही जब लंगूर मंकी ने देखा कि वो टाइगर उनकी तरफ आ रही है तो उसने भी सबको अलर्ट किया, तेज़ तेज़ में आवाज़ की, अ टाइगर इज कमिंग। उसने कहा ध्यान दो, एक टाइगर आ रही है। द सांबर डियर बिलोड, बिलोड होता है चिल्लाना, एक तेज गहरी आवाज़ में चिल्लाना। The kakkar deer barked and sometimes the game got away. तो तभी क्या होता है, जो स-, सांबर डियर होता है वो भी चिल्लाता है और कक्कर डियर भी, डियर होता है हिरन, तो ये भी चिल्लाते हैं। आप पिक्चर में देख सकते हैं यहाँ पर डियर दिखाई दे रहे हैं भागते हुए और ये है लंगूर मंकी। तो जब लंगूर मंकी चिल्लाया तो ये सारे भी चिल्लाए और क्या हुए, जो गेम था टाइगर का उनको मारने का वो थोड़ी देर के लिए क्या हो गया था, छूट गया था, क्योंकि सारे जो एनिमल्स थे नीचे वो सब भाग गए थे, आपको भागते हुए दिखाई देंगे। She hunted then for jungle fowl, for pheasant and for frog और went to the river for fish. तो ऐसे में जब सारे एनिमल्स भाग जाते थे तो ऐसे में वो मदर टाइगर थी क्या करती थी, जो फाउल होते थे, पक्षी होते थे, उनका शिकार करती थी, जैसे किसी पक्षी का या फिर जैसे तीतर है, यहाँ पर फेजेंट दिया है, तीतर और फ्रॉग, इन सब का शिकार करती थी और या फिर नदी के पास चली जाती थी फिश का शिकार करने। But she did not hunt every night, पर उसने हर रात शिकार नहीं किया। If the moon was bright, जब मून चमकता था। Mother tiger lay down and the mother tiger lay down and waited for the dawn. जब मून चमकता था या फिर चारों तरफ रोशनी रहती थी, आसमान में मून चमक रहा होता था, तो ऐसे में क्या करती थी वो आराम करती थी और सुबह होने का इंतज़ार करती थी। She twist the tip of her tail and the tiger cub pounced on her tail again and again. उसने अपने टेल के पूंछ के टिप को, सिरे को हिलाया और जो टाइगर कब था वो क्या करता है, उसमें पाउंस्ड करता है, उसको बार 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 क्या करता है, उसकी तरफ झपटता है, उसकी तरफ झपटता था, उसमें पाउंस्ड करता था। जैसे ही जो मदर टाइगर थी वो आराम कर रही होती थी तो ऐसे में जो वो अपने टेल के, अपने पूंछ के सिरे को क्या करती थी, हिलाती थी या फिर ऐंठती थी। तो ऐसे में टाइगर का बार बार उसकी तरफ झपटता था।
If he went too far away, the mother tiger called him with a low quiet grunt.
तो जब वो बेबी टाइगर दूर चला जाता था तो मदर टाइगर धीरे से अपनी आवाज़ में उसको बुलाती थी। The tiger cub came back, जो टाइगर कब था वो वापस आ जाता था। But he did not like to stay near his mother in the jungle at night. पर उसे अपनी माँ के साथ रात में जंगल में ठहरना पसंद नहीं था। स्टे मीन्स ठहरना। One night the mother tiger was tired and closed her eyes. एक रात जो मदर टाइगर थी वो थकी हुई थी और उसने अपनी आईज क्लोज की थी, अपनी आंखें बंद की थी। The tiger cub saw a tiny frog. और जो टाइगर कब था उसने एक छोटा सा फ्रॉग देखा, एक छोटा सा मेढक देखा। टाइनी मीन्स छोटा सा। हॉपिंग अलोंग द ग्राउंड, और ग्राउंड में कूदते हुए, हॉप मीन्स कूदना होता है, तो ग्राउंड में कूदते हुए एक फ्रॉग को देखा, छोटे से फ्रॉग को देखा। The tiger cub pounced but the frog hopped away. Tiger cub उस पर झपटा, पाउंस्ड मीन्स झपटना, बट जो फ्रॉग था वो कूद कर दूर चला गया। He chased the frog and caught it, और उसने उसका पीछा किया, जो टाइगर कब था उसने उसका पीछा किया। चेस्ड मीन्स, चेस्ड मीन्स पीछा करना, और उसे पकड़ लिया, फ्रॉग को पकड़ लिया। And turn to show his mother, और वो अपनी माँ को दिखाने के लिए घूमा। But but she was not in sight, पर वो वहाँ पर नहीं थी। Instead he saw a tiger bigger than his mother near him in the jungle. पर उसने उसके बदले में अपनी माँ से भी बड़े टाइगर को जंगल में अपने पास देखा। The tiger's green eyes glistened as he watched the tiger cub.
जैसे ही उस टाइगर ने टाइगर कब की तरफ देखा तो उसकी आईज कैसी थी? ग्रीन आईज ग्लिसेंट। ग्लिसेंट होता है चमकदार, तो उसकी आंखें कैसी थी? ग्रीन और चमकदार। The tiger cub was frightened. Frightened means होता है डरना। तो जो टाइगर कब था, बेबी टाइगर था, वो डर गया, बड़े टाइगर को देख के डर गया। He could not hide और रन। हाइड मीन्स छुपना और रन मीन्स दौड़ना। तो वो अपने आप को छुपा या फिर छुपा नहीं पा रहा था या फिर दौड़ नहीं पा रहा था। He let the frog hop away. उसने फ्रॉग को वहाँ से जाने दिया। The tiger crept up closer to the little tiger cub. Crept creep की सेकेंड फॉर्म है, क्रीप मीन्स सरकना। तो जो बड़ा टाइगर था वो सरक कर बेबी टाइगर के पास आ गया। But a roar filled in the jungle, the roar of the mother tiger. तो तभी क्या होता है, एक तेज की आवाज़ होती है। रोर मीन्स दहाड़ना, जो टाइगर दहाड़ता है तो उसे रोर कहा जाता है। तो एक रोर की, एक तेज की आवाज़ से जंगल भर गया और वो दहाड़ना किसका था? मदर टाइगर का था। वो आवाज़ थी मदर टाइगर की। She faced the other tiger and he went away. और उसने जैसे ही दूसरे टाइगर को देखा तो वो वहाँ से चला गया, दूर चला गया। The mother tiger liked to roar a loud big tiger roar to tell all the other animals in the jungle that she was there. तो जो मदर टाइगर थी वो क्या करती थी, उसे जोर से दहाड़ना पसंद था और वो जंगल में जो अदर एनिमल्स थे उनको बताती थी अपनी आवाज़ से कि वो वहाँ पर है। All the other animals in the jungle kept far far away. और जो जंगल के अदर एनिमल्स थे और एनिमल्स थे वो उससे बहुत दूर दूर रहते थे। The tiger cub also like to roar a loud tiger cub roar to tell all the other animals in the jungle that he was there. पर जो बेबी टाइगर था उसे भी दहाड़ना पसंद था। Loud a loud tiger cub roar, और वो क्या करता था, जोर से दहाड़ता था। और क्या बताने के लिए, ऑल द एनिमल्स, जो अदर एनिमल्स थे उनको ये बताने के लिए कि वो भी वहाँ पर है।
But all the other animals in the jungle were not afraid at all and none of them ran away. तो जो अदर एनिमल्स थे जंगल के वो उसके दहाड़ने से बिल्कुल भी नहीं डरते थे और दूर नहीं जाते थे। But there came a year when the small tiger cub was a full grown tiger. पर एक साल ऐसा आया जब वो स्मॉल टाइगर बड़ा हो गया था, बड़ा टाइगर बन गया था। He walked for miles alone hunting for game at night. तो वो अकेले माइल्स बहुत मीलों चलता था hunting for game at night, रात में हंटिंग के गेम के लिए या फिर शिकार के लिए। When he roared to tell all the other animals in the jungle that he was there. और वो दहाड़ता था और सारे एनिमल्स को बताने के लिए कि वो जंगल में है। All the other animals in the jungle kept far far away. और जो जंगल के अदर एनिमल्स थे वो उससे दूर दूर रहते थे।
And the great big, big tiger that had been a small tiger cub, hearing his own loud roar, smiled to himself a great big tiger smile. अब वो बड़ा टाइगर जो कि स्मॉल टाइगर कब हुआ करता था, hearing his own loud roar, अपनी बड़ी सी आवाज़ को सुनकर, smile to himself a great big tiger smile, एक बड़े Big Tiger
की तरह क्या कर रहा था, अपने आप पर अपनी आवाज़ को सुनकर क्या करता है, उस पर स्माइल करता है, मुस्कुराता है कि मैं भी अब क्या हो चुका हूँ, बड़ा हो चुका हूँ।
इस स्टोरी के ऑथर हैं लुईस हैमिल्टन फुलर,
जिन्होंने Big Tiger और स्मॉल टाइगर की स्टोरी को लिखा है, जिसमें हमने Big Tiger और स्मॉल टाइगर के अलावा और एनिमल्स के बारे में भी जाना कि कैसे big tiger mother tiger hunt के लिए निकलती है और अदर जो एनिमल्स होते हैं लाइक मंकी एंड लंगूर, वो क्या करते हैं, जैसे डियर है और एनिमल्स को क्या अलर्ट कर देते हैं कि यहाँ पर टाइगर आ चुका है और सब भाग जाते हैं। इस तरीके से कभी-कभी जो मदर टाइगर होती है वो शिकार नहीं कर पाती, तो ऐसे में वो अलग जो बर्ड्स वगैरह होती हैं, फिश, बर्ड, फ्रॉग, इनका शिकार करती है। और जो स्मॉल टाइगर होता है उसे रोर करना बहुत पसंद होता है। जैसे ही वो बड़ा हो जाता है तो एंड में जब वो एक लाउड रोर करता है तो उसे बहुत खुशी मिलती है। अब हम न्यू वर्ड्स पढ़ेंगे। S H A D Y shady, B E double L O W E D bellowed, T W I T C H E D twitched, P O U N C D pounced, G R U N T grunt, G A M E game, G L I S T E N E D glistened, R O A R O R O A R E D roared, P H E A S A N T pheasant, F O W L fowl. So children, आज की इस वीडियो में हमने LittleTigerBigTiger story को पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर के word meanings, question answers and book exercise करेंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.